नमस्कार, मैं मीनाक्षी एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपको Krazy Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ दो टाइप की चटनी, एक Green chutney और एक red chutney. ये दोनों चटनी हम Indian snacks या फिर chaat के साथ लेते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम हरी चटनी बना के तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ब्लेंडिंग जार ले लिया है। ब्लेंडिंग जार में अभी हम डाल देते हैं एक बाउल कटा हुआ धनिया। ये फ्रेश धनिया है और इसका डंडा भी मैंने इसके साथ ही डाल दिया है। इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और जितना हमने धनिया डाला है उसका आधा हम पुदीने के पत्ते डालेंगे।
दो हरी मिर्च, थोड़ा सा गार्लिक,
आधा नींबू का रस, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी देके इसको एक फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं।
आपको जितनी थिक या फिर थिन चटनी चाहिए उसी हिसाब से आप पानी ऐड करिए। ये चटनी बनके तैयार हो गया है। इसे अभी हम सर्विंग बाउल पे निकाल लेते हैं। ये चटनी को आप कोई भी Indian snacks या फिर chaat के साथ सर्व कर सकते हैं।
अभी हम इमली और खजूर की एक खट्टी मीठी चटनी बना के तैयार कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में दो ग्लास पानी ले लेते हैं।
अभी हम इसमें एक कप इमली डालते हैं। यहाँ पे मैंने पैकेट वाला इमली यूज़ किया हुआ है तो ये छिलका इसमें नहीं है। अगर आप छिलके वाले इमली यूज़ कर रहे हैं तो छिलका निकाल के इसको अच्छे से दो तीन बार धो लीजिए, उसके बाद आप इसे पानी में डालिए। मैं इसको नहीं धो रही हूँ क्योंकि ये पैकेट वाला है तो ये साफ़ ही है। अभी मैं इसको पानी में डाल देती हूँ और गैस के फ्लेम को मीडियम से हाई रखते हैं और ये इमली और पानी में उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। इसे पाँच से छः मिनट लगता है। ये पानी में बॉयल अच्छे से आ गया है। आप चाहे तो इसे गर्म पानी में भी इसे इमली को आधे घंटे जितना भिगा के रख सकते हैं। अभी हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। पंद्रह मिनट हो गई है। अब ये पानी एकदम अच्छे से ठंडा हो गई है। अभी हम इसको स्ट्रेन कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है। बाउल के ऊपर एक स्ट्रेनर रख दिए हैं। इसके ऊपर अभी हम इसे स्ट्रेन कर लेते हैं। स्ट्रेन करने के बाद अभी आप हाथ में या फिर चम्मच में इसको ऐसे ही मैश करते जाइए। इसे क्या होता है, बीज और जो भी कचरा है ऊपर रह जाता है और इमली का जो पल्प होता है वो नीचे चला जाता है। दो तीन मिनट ही लगता है ये पल्प को निकालने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये पल्प हमारा अलग हो गई है। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। मैंने यहाँ पे गैस पे एक पैन गर्म होने रख दिया है। पैन गर्म हो गई है। अभी हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून तेल डाल देते हैं और गैस के फ्लेम को लो कर देते हैं। लो फ्लेम में ही हमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल देना है। जीरा थोड़ा सा चटकने के बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डाल देते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देते हैं।
अब ये सारे मसाले को थोड़ा सा भून लेते हैं बस कुछ सेकंड्स के लिए। अभी हम जो इमली का पल्प बना के रखे थे इसको डाल देते हैं और गैस के फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। मीडियम फ्लेम में इसे तीन से चार मिनट के लिए उबाल आने के लिए छोड़ देते हैं। तीन चार मिनट हो गई है, ये चटनी में थोड़ा सा उबाल आ गया है। अभी हम इसमें आधा कप शुगर ऐड कर देते हैं। आप चाहे तो आधा कप गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं और मीठा आप अपने हिसाब से थोड़ी बहुत कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच नमक डाल के इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अभी हम इसमें थोड़ा सा सात आठ डेट को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट के रखा है, इसको डाल देते हैं। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, अगर आपको पसंद नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। ये सारे चीज़ को अच्छे से मिला लेते हैं और 10 मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम में उबलने देते हैं, जब तक ये चटनी थोड़ा सा थिक ना हो। ये चटनी थोड़ा सा थिक हो गया है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सा और ज़्यादा थिक हो जाएगा। अभी हम इसमें एक चम्मच भुना हुआ जीरा और लाल मिर्च का पाउडर को डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं और एक से दो मिनट के लिए इसको उबलने देते हैं। बस दो मिनट हो गया है। अभी गैस को बंद कर देते हैं और ये चटनी को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। एक बार ये ठंडा हो जाएगा तो मैं इसे सर्व करके आपको दिखाऊंगी। ये चटनी बनके तैयार है। इसे आप कोई भी Indian snacks या फिर chaat के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे आप एयर टाइट डब्बे में भर के महीने भर के लिए फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको ज़रूरत है आप इसे यूज़ कर सकते हैं।
आपको ये चटनी की रेसिपी कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आपका सब्सक्राइब करना हमारे लिए एक मोटिवेशन है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you.